Hello friends, welcome back to analyzing stock market. तो आज हम बात करने वाले हैं Adani Enterprise के बारे में और उसका स्टॉक एनालिसिस करने वाले हैं eighth April twenty twenty two के लिए। तो चलिए अब हम जाते हैं सीधा हमारे चार्ट पे। तो यहाँ पे ये चार्ट मैंने ओपन कर लिया है। ये चार्ट मैंने अपने Zerodha के अकाउंट से ओपन किया है। अगर आपके पास अभी तक अपना डीमैट अकाउंट नहीं है तो नीचे लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में Zerodha की और Upstox की दे दी है। अगर आप चाहे तो हमारे लिंक के थ्रू जो है Upstox में अपना डीमैट अकाउंट जो है वो बिल्कुल ही फ्री में ओपन कर पाओगे और वहां से जो अपनी ट्रेडिंग जर्नी जो है वो स्टार्ट कर पाओगे। तो चलिए अब हम बात करते हैं सबसे पहले Adani Enterprise में यहाँ पे आज के दिन क्या हुआ। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं आज के दिन Adani Enterprise में हमें two thousand ninety nine point zero five पे क्लोजिंग देखने मिली है और यहाँ पे two point eight two percent का यहाँ पे नेगेटिव क्लोजिंग हुआ है। बाकी यहाँ पे क्या ऐसे ही जो है आने वाले दिनों में नेगेटिव मूवमेंट रहने वाला है या फिर कोई अपसाइड मूवमेंट आने वाली है, उस बारे में हम बात करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आपका कल के लिए क्या सपोर्ट जोन और रेजिस्टेंस जोन जो स्टॉक में बनता है जरूर जो आपको यहाँ पे मार्क करके बताएंगे। और यहाँ पे आज के क्लोजिंग के बेसिस पे हमें क्या लगता है स्टॉक में कल के दिन क्या हो सकता है, जरूर जो हमारा एक ओपिनियन देंगे। चलिए अब जाते हैं हमारे वन डे के चार्ट में और वहां पे देखते हैं आने वाले दिनों में स्टॉक में हमें क्या देखने मिलने वाला है। तो यहाँ पे वन डे का चार्ट हमने ऑलरेडी ओपन करके रखा है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे वॉल्यूम की तो एवरेज से थोड़ा ज़्यादा हमें वॉल्यूम जो देखने मिल रहा है। कैंडल यहाँ पे ज़रूर जो है यहाँ पे एक मीडियम साइज की कैंडल बनी है और अपर साइड में हमें बड़ी विक और नीचे के साइड में छोटी सी विक हमें देखने मिल रही है। बात अगर मैं करूँ आर एस आई की, R S I seventy one seventy two मतलब अभी भी ओवरबॉट एरिया में जो है फिलहाल है, जो ज़रूर हमें एक डाउन साइड जो का जो है इशारा देता है। लेकिन याद रखना आर एस आई हो या फिर कोई और इंडिकेटर, हम जो है सिर्फ और सिर्फ इंडिकेटर्स पे भरोसा नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो किसी भी स्टॉक को जो मूवमेंट देते हैं, हमें जो है उसे ज़रूर कंसिडर करना चाहिए जब भी, भी हम किसी भी स्टॉक में ट्रेड करें तब। अब रही बात यहाँ पे मेरे ओपिनियन की इस स्टॉक में आने वाले दिनों के लिए, तो करंटली आने वाले दिनों के लिए स्टॉक जो है हमें ज़रूर जो है कि यहाँ पे नेगेटिव मूवमेंट जो है दे सकता है। मतलब हमें जो है लगता है डाउन साइड ईजिली यहाँ पे स्टॉक जो है हमें one thousand nine ninety even उससे नीचे वन थाउजेंड थर्टी के आसपास, one thousand nine hundred thirty के आसपास जो है हमें गिरते हुए जो देखने मिले। तो मैं ज़रूर आपको रेकमेंड करूँगा थोड़ा सा जो आप स्टॉक में कॉशियसली काम करें। बहुत ही ज़्यादा ऊपर चले गया था यहाँ पे और फिर अभी तक जो है ट्वेंटी एम ए का बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं लिया, एकदम सीधी स्ट्रेट लाइन में यहाँ पे अपसाइड जाते हुए हमें देखने मिला है। तो यहाँ पे ज़रूर एक सपोर्ट लेते हुए हमें देखने मिल सकता है। सबसे पहले टू थाउजेंड यहाँ तक हमें देखने मिल सकता है, फिर नाइनटीन थर्टी के आसपास हमें गिरते हुए देखने मिल सकता है। तो थोड़ा सा आप जो है यहाँ पे कॉशियसली काम करें। बाकी आपको क्या लगता है स्टॉक में यहाँ पे आने वाले दिनों में क्या हो सकता है, हमें ज़रूर कमेंट करके बताना। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो अभी के अभी जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ जो है बेल आइकन को भी दबा दे, क्योंकि हम जो है आप सभी के लिए every day four videos four videos मतलब फोर स्टॉक्स जो है एनालाइज करके लाते हैं। और यहाँ पे नेक्स्ट डे और आने वाले दिनों में जो स्टॉक में क्या देखने मिलने वाला है पूरा का पूरा यहाँ पे आपको जो है चार्ट के बेसिस पे समझाने की कोशिश करते हैं। तो चलिए अब जाते हैं हमारे वन आवर के चार्ट में और वहां पे देखते हैं कल के दिन स्टॉक में हमें क्या देखने मिलने वाला है। तो यहाँ पे सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ जो किसी भी स्टॉक में होती है उसका सपोर्ट जोन और रेजिस्टेंस यहाँ पे मैं आपको जो ज़रूर मार्क करके बता देता हूँ। तो जिस तरह से मैं यहाँ पे मार्किंग जो है वो कर रहा हूँ, आप जो है सेम टू सेम अपने चार्ट पे जो ये मार्किंग्स कर ले, क्योंकि ये सारी की सारी मार्किंग जो है वो आपको हेल्प करेगी अपना टारगेट और स्टॉप लॉस को जो है मेंटेन करने में। तो ज़रूर जो है आप यहाँ पे जो है इसको मार्किंग जो है वो कर ले। एक बार जैसे हम हमारा यहाँ पे जो मार्किंग ये जो है करते हुए कंप्लीट हो जाए, आप अपने इस वीडियो को जो है आप पॉज करके अपने चार्ट पे भी जो है ये कर ले। फिलहाल यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने जो है आप सभी के लिए आई बटन में एक कैंडलस्टिक पैटर्न्स का जो है यहाँ पे एक प्लेलिस्ट ऐड किया है, उसे मैं जो है आपको ज़रूर रेकमेंड करूँगा, उसको आप देख ले, क्योंकि यहाँ पे different type of candlestick pattern जो है किस तरह से हमें हेल्प करती है हमारा एक टारगेट और स्टॉप लॉस को यहाँ पे जो है अच्छी तरह से मैनेज करने में। यानी कि मोस्टली यहाँ पे अगर हमारा जो है एक ओपिनियन जो है वो अपसाइड के लिए हो या फिर डाउन साइड के लिए हो, हमें जो है हेल्प करता है कैंडलस्टिक पैटर्न एक हमारे डिसीजन को जो है वो क्लियर करने में। तो ज़रूर जब उसको देख ले। बाकी यहाँ पे मार्किंग जो है वो हमारी हो चुकी है। बात यहाँ पे सीधा करता है इसके क्लोजिंग की, तो ट्वेंटी नाइनटी नाइन की नाइनटी नाइन के आसपास जो यहाँ पे क्लोजिंग हुई है। डायरेक्ट सपोर्ट यहाँ पे बनता है ट्वेंटी एटी टू का, डायरेक्ट रेजिस्टेंस यहाँ पे आता है ट्वेंटी वन जीरो नाइन का। तो याद रखना डायरेक्ट सपोर्ट से डायरेक्ट रेजिस्टेंस का जो एरिया होता है वो होता है नो ट्रेडिंग एरिया। इसका मतलब है इस बीच में अगर आपको स्टॉक जो है घूमते हुए देखने मिले तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करना है, आपको जो है वेट करना है दोनों में से किसी भी एक साइड में स्टॉक जो हमारा क्रॉस हो और फिर कंफर्मेशन कैंडल को देखते हुए जो यहाँ पे अपना ट्रेड लेना है। अगर आपको नहीं पता है कंफर्मेशन कैंडल क्या होती है तो आई बटन में मैंने यहाँ पे कॉन्सेप्ट एंड टारगेटिंग स्ट्रेटेजी का जो वीडियो ऐड किया है, जरूर जब उस वीडियो को देख लें। वहां पे हमने किस तरह से आपको जो है यहाँ पे कंफर्मेशन कैंडल देखनी है, किस तरह से आप अपना टारगेट और स्टॉप लॉस को जो मेंटेन करते हुए चलना है। साथ ही साथ इंट्राडे में चाहे हमारा स्टॉक नीचे जाए या फिर ऊपर जाए, आप किस तरह से इंट्राडे में जो प्रॉफिट कर सकते हैं वो भी हमने आपको समझाया है। तो ज़रूर जब उस वीडियो को पूरा का पूरा देख ले। अब रही बात यहाँ पे मेरे ओपिनियन की इस स्टॉक में आज के क्लोजिंग के बेसिस पे कल के लिए, तो यहाँ पे मेरा ओपिनियन ज़रूर जो है कि यहाँ पे कहने से पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट दो सपोर्ट और दो रेजिस्टेंस यहाँ पे क्या बनते हैं after direct support and direct resistance वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे डायरेक्ट सपोर्ट के बाद अगला सपोर्ट आता है twenty fifty five dot eighty five का, उसके बाद का आता है twenty thirty eight dot zero five का। यहाँ पे डायरेक्ट रेजिस्टेंस के बाद का अगला रेजिस्टेंस आता है twenty one thirty dot eighty five का, उसके बाद का आता है twenty one fifty three dot seventy का। तो यहाँ पे मैंने जो दो सपोर्ट और दो रेजिस्टेंस यहाँ पे आपको बताए हैं, जरूर जो आप उसी को कंसिडर में रखते हुए जो यहाँ पे अपना कल के दिन का जो वो ट्रेड ले। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं, यहाँ पे कल के दिन इस स्टॉक में यहाँ पे जरूर हमारा एक ओपिनियन जो है वो कल के लिए एक पॉजिटिव साइड का जरूर बन रहा है, लेकिन यहाँ पे हमें जो है खास मैं जो है स्टॉक में कल के दिन प्री ओपन मार्केट में स्टॉक जो है किस तरह से परफॉर्म करने वाला, मतलब गैप अप होने वाला, गैप डाउन ओपनिंग होने वाला है वो हम देखेंगे, और यहाँ पे कहाँ तक गैप अप कहाँ पे गैप डाउन हो रही है वो हम ज़रूर देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर गैप डाउन ओपनिंग हुई और यहाँ पे ट्वेंटी एटी टू के नीचे हुई तो यहाँ पे हमें बड़ा एक डाउन साइड जो देखने मिल सकता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आप जो स्टॉक में जो है कल के लिए प्री ओपन मार्केट को देख ले। बाकी यहाँ पे करंटली अगर न्यूट्रल सा यहाँ पे ओपनिंग हुआ तो हमें जो है ज़रूर एक पॉजिटिव साइड में स्टॉक जो जाते हुए देखने मिल सकता है। हाई चांस है ट्वेंटी वन थर्टी से लेकर ट्वेंटी वन फिफ्टी थ्री के बीच में हमें जाते हुए देखने मिले। लेकिन अगर यहाँ पे ज़्यादा वॉल्यूम नहीं आया, क्योंकि कल के दिन फ्राइडे है, लास्ट डे है वीक का, तो यहाँ पे हमें ट्वेंटी वन जीरो नाइन से लेकर ट्वेंटी वन थर्टी के बीच में ज़रूर एक पॉजिटिव क्लोजिंग देखने मिलेगी अगर यहाँ पे प्री ओपन मार्केट न्यूट्रल सा ओपन हुआ तो। बाकी आपको क्या लगता है स्टॉक में कल के दिन क्या हो सकता है, हमें ज़रूर कमेंट करके बताना। और अगर आपको हमारा एनालिसिस पसंद आया है तो कृपया हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.